Hello friends, मैं हूँ रंजू। मेरे चैनल पे आपका स्वागत है एक नई रेसिपी के साथ। अढ़ाई सौ ग्राम bathua saag लिए हैं, इसको अच्छे से धो दिए हैं। छोटे साइज़ वाला bathua saag है। अगर आप बड़े साइज़ का bathua saag ले रहे हैं तो सिर्फ उसका पतियाँ ही लें, डंठल को हटा दें। अब इसे काट लेते हैं। bathua saag को पूरी तरह से बारीक काटेंगे। अगर आपको bathua saag ka paratha ज़्यादा बनाना है तो इन सारे चीज़ों को क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नई रेसिपी देखने के लिए bell icon क्लिक ज़रूर कीजिए। एक बड़ा सा बाउल लेंगे, इसमें साग को डाल देते हैं। बाकी के बचे हुए साग को इस तरह से काट लेते हैं। सारे साग को काट लिए हैं। अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। दो कप गेहूँ के आटा डालेंगे। अब इसमें थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे। अब इसमें मसाला डालेंगे। चिली फ्लेक्स आधा छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच, नमक स्वाद अनुसार। अब इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे एक चम्मच। इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिए। अब इसमें पानी डालेंगे। पानी को थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे। इसको सॉफ्ट डो बना लेंगे। जिस तरह से रोटी का डो बनाते हैं उस तरह से इसे डो बना लेते हैं। डो बनकर रेडी हो गया। अब इसे पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट लेने के लिए छोड़ देते हैं। डो को लगभग पाँच मिनट हो गया है। अब इसको एक मिनट के लिए फिर से इसे मसल लेते हैं। अब इसको छोटी-छोटी लोई बना लेते हैं। बाकी के बचे हुए डो से इस तरह से लोई बना लेते हैं। सारे लोई बनाकर रेडी कर लिए। अब बेलने की तैयारी करते हैं। एक लोई हाथ में लेंगे, इसे सूखे आटे में अच्छे से कोट कर देते हैं। अब इसको पराठा बेलना शुरू करते हैं। पहले इसको रोटी के शेप देंगे।
अब इसके ऊपर तेल ग्रीस कर देते हैं। अब इसको इस तरह से फोल्ड कर देते हैं। ऐसे ट्रायंगल शेप में दे देते हैं। फिर से इसे सूखे आटे में कोट कर लेंगे। अब पराठा को बेल लेते हैं ट्रायंगल शेप में। पराठा को पतला ही बेलेंगे। पराठा को बेल लिए, नहीं ज़्यादा पतला है, नहीं ज़्यादा मोटा है। बाकी के बचे हुए लोई से इस तरह से पराठा बना लेते हैं। एक लोई लेंगे, सूखे आटे में कोट कर देंगे। ऐसे सर्कल शेप में पराठा को बेल लेते हैं। दो पराठा बेलकर दिखा दिए, एक ट्रायंगल शेप में, एक सर्कल शेप में। बाकी के बचे हुए लोई से इस तरह से पराठा बना लेते हैं। चार पराठा बेलकर रेडी कर लिए हैं। अब सेक लेते हैं। तवा गरम होने के लिए रख दिए हैं। गरम हो गया है। अब इसमें पराठा को डाल देते हैं। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखे हैं। अब इसे पलट देते हैं। अब इसके ऊपर तेल ग्रीस कर देते हैं। फिर से इसे पलट देते हैं। इसके ऊपर भी तेल ग्रीस कर देंगे। पराठा को गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। पराठा को अच्छे से पलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। पराठा गोल्डन ब्राउन हो गया है, अब इसे निकाल देते हैं। देख सकते हैं दिखने में कितना tasty लग रहा है। बाकी के बचे हुए पराठा इसी तरह से सेक लेते हैं। इसे पलट देते हैं। इसके ऊपर भी तेल ग्रीस कर देते हैं। फिर से इसे पलट देते हैं। इसके ऊपर भी तेल ग्रीस कर देंगे। पराठा को गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेते हैं। अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है, अब इसे निकाल देते हैं। बाकी के बचे हुए पराठा इसी तरह से सेक लेते हैं। सारे पराठा को बना लिए, बनाकर रेडी कर लिए। दो ट्रायंगल शेप में बनाए हैं, बाकी के सर्कल शेप में बना लिए हैं। देख सकते हैं दिखने में कितना tasty लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। कितना सॉफ्ट बना है। पराठा को कोई भी चटनी के साथ खा सकते हैं, इसे सर्व कर दिए हैं। आप भी ट्राई कीजिए, बनाइए। मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।